हेलो गाइज, मेरे ऑफिशियल vlog हंड्रेड के में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं अपने गांव के एक बगीचे में हूं और वहीं से मैं एक वीडियो शूट कर रहा हूं और तुमको दिखा रहे हैं हम कि ये देखिए, ये हमारे पीछे सागौन के वृक्ष हैं और ये आंवला का वृक्ष है और इसके बाद फिर ये उसके बाद फिर आंवला है और इसके बाद फिर आप देखिए ये आम का पेड़ है। ये आम का नाम है कलमी आम इसे, और इसके बाद में एक पेड़ और होगा साइड में दिख रहा होगा, उसका नाम फजली है। इस तरह के पेड़ मेरे बगीचे में लगे हैं। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं, मैं उत्तर प्रदेश के एक छोटे से ज़िला फतेहपुर में मेरा गांव है छोटा सा। वो गांव का नाम है कंचनपुर डला। देखिए दोस्तों, मैं तो ज़्यादा पढ़ा लिखा है नहीं हूँ, मैं किसान हूँ और मैं किसानी करता हूँ, क्योंकि मेरे पास इतना धन नहीं था पढ़ने लिखने के लिए, बहुत मजबूर थे। मेरे घर में कोई कामकाज करने वाला था नहीं, इसलिए मुझे किसानी को पकड़ना पड़ा, अपनी पढ़ाई को व्यर्थ करना पड़ा। मेरे पास पैसे भी नहीं थे और मैं एक किसानी में लगा रहता हूँ। ज़्यादा इंग्लिश उंग्लिश तो मुझे आती नहीं है, क्योंकि मैं सात आठ तक पढ़ा हूँ, ज़्यादा नहीं पढ़ा, गांव में पढ़ा है और बड़ी समस्याओं से मेरा जीवन व्यतीत हुआ है और व्यतीत भी कर रहा हूँ बड़ी समस्याओं से। क्योंकि किसानी किसान क्या करता है, किसान के पास कोई लंबी आय तो होती नहीं है, वो जो पैदा करता है उसी को बेचता है, उसी को खाता है। ऐसी समस्या होती है किसानों की। तो मैं आज आपको दिखा रहा हूँ, ये बगीचा मेरा है गांव का, और गांव के बगीचे की सीन है आपकी। ये देखिए, आपको दिखा रहे हैं, ये कटहल का पेड़ है, ये कटहल का पेड़ है, इसके बगल में फिर आम का पेड़ है ऐसा, और ये बगीचे का मकान है, और मेरा नहीं है, किसी दूसरे का है, लेकिन मैं यहाँ पे बगल में मेरे खेत हैं तो वहीं पे मैं रहता हूँ। तो आज मैंने सोचा बगीचे की सीन आपको दिखा दें। देखिए ऐसा है दोस्तों, ज़िंदगी का दूसरा नाम संघर्ष होता है, ज़िंदगी का दूसरा नाम संघर्ष होता है। जब तक ज़िंदगी रहे तब तक जीवन से लड़ते रहो, परिश्रम से कभी हारना नहीं। परिश्रम एक ऐसी चीज़ होती है जो मेहनत करने के बाद फल मिलता है। तो इसलिए आपको सजेशन देता हूँ मैं, क्योंकि आपको मैं ज़्यादा समझाने योग्य तो है हूँ नहीं, थोड़ा बड़ा मुझे मुझे जो आता है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि ज़िंदगी से कभी आलस नहीं होना चाहिए और ज़िंदगी से लड़ते रहना चाहिए, ये जीवन है। चलिए ठीक है दोस्तों, हम मिलेंगे आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।